पाँच क्वेश्चन नहीं जानोगे तो विंड टर्बाइन लेकर भी ना आप पैसे बर्बाद करोगे। जी हाँ, जो पहला है विंड टर्बाइन वो सर्वाइवल विंड टर्बाइन है, सर्वाइवल Flower Wind Turbine है। अब इसका जो प्राइस है आप वेबसाइट पे। नमस्कार, स्वागत है एक और नई वीडियो में। विंड टर्बाइन किस तरह से परचेज करना है, हमारे कमेंट सेक्शन में भर भर के आया है ये क्वेश्चन, और कई सारे लोगों ने पूछा है कि विंड टर्बाइन जल्दी से जल्दी किस तरह से हम खरीद सकते हैं, कहां से परचेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में विंड टर्बाइन कैसे आप खरीदेंगे, कहां से परचेज करेंगे, ये पूरे डिटेल में मैं बताऊंगा। और साथ ही विंड टर्बाइन से रिलेटेड, इस विंड टर्बाइन से रिलेटेड टॉप फाइव क्वेश्चन जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वो भी मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। तो जैसा कि आपको बताया था कि जुलाई के थर्ड वीक में मैं विंड टर्बाइन से रिलेटेड वीडियो बनाने वाला था, जिसमें आप कहां से परचेज करेंगे, किस तरह से बाय करेंगे, वो पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाला था, जो मैंने अनाउंस किया था अपने यूट्यूब पे। तो थर्ड वीक में मैं वीडियो नहीं डाल पाया, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी, माफ़ कीजिएगा। लेकिन अभी इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं और टॉप फाइव क्वेरी भी आपके बताने वाला हूं, क्योंकि टॉप फाइव क्वेरी जब आप जान लेंगे ना तो आपको विंड टर्बाइन के से रिलेटेड ना बहुत सारी क्वेरी, बहुत सारी जो कंफ्यूजन है वो क्लियर हो जाएगी। जी हाँ, इस विंड टर्बाइन से रिलेटेड बहुत सारी कंफ्यूजन और क्वेरी क्लियर हो जाएगी और साथ ही आपको ये लगाने में भी आसान होगा। जी हाँ, विंड टर्बाइन लगाने में भी आसान होगा। जैसा कि आपको पता है, मैं कई सारे वीडियो में बता चुका हूँ कि विंड टर्बाइन कहाँ के लिए अच्छा है, कहाँ के लिए नहीं अच्छा है। जी हाँ, ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होनी चाहिए कि कहाँ पे विंड टर्बाइन अच्छा जनरेशन दे सकता है और कहाँ पे नहीं दे सकता है। ये ये बहुत ज़रूरी है। और देखिए, अभी इंडियन गवर्नमेंट, भारतीय सरकार ने भी विंड टर्बाइन से रिलेटेड, विंड एनर्जी से रिलेटेड अपना रेगुलेट किया है और विंड एनर्जी का एक टारगेट सेट किया है। जी हाँ, एक टारगेट सेट किया है जहां पे आ, क्या प्रोडक्शन होने वाला है, कितना जनरेशन आने वाले समय में होने वाला है, इसको पूरा ही डिटेल में बताया गया है जो विंड एनर्जी डे है उस उसके उपलक्ष्य में। और साथ ही देखिए ना, भारत का जो एरिया है, भारत का जो कोस्टल एरिया है, भारत का जो फॉरेस्ट या इवन कहे कि जो माउंटेन वाला एरिया है वो काफ़ी बड़ा है। तो इन सब जगहों में काफ़ी पोटेंशियल है विंड एनर्जी का। जी हाँ, काफ़ी पोटेंशियल है विंड एनर्जी का। और इसको देखते हुए हर कोई चाहता है कि विंड का सॉल्यूशन तो अपने घर में लगाए ही लगाएं। लेकिन विंड का सॉल्यूशन लगाने से पहले ये पांच चीज़ तो जान लो ये पांच चीज नहीं जानोगे, ये पांच क्वेश्चन नहीं जानोगे तो विंड टर्बाइन लेकर भी ना आप पैसे बर्बाद करोगे। जी हाँ, आप विंड टर्बाइन लेकर भी आप अपने पैसे बर्बाद करोगे। तो ये पांच क्वेश्चन जरूर सुन लेना और उसके बाद मैं लास्ट में बताऊंगा कि विंड टर्बाइन किस तरह से परचेज करना है। यदि आपको सीधा विंड टर्बाइन परचेज ही करना है तो उस सेक्शन में जा सकते हैं, लेकिन अभी हमें पांच क्वेरी को बताते हुए वो सेक्शन पे भी आऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो पहला क्वेरी है, जो पहला क्वेश्चन है कि how much power do the wind turbines generate. जी हाँ, कितना पावर विंड टर्बाइन मेरा जनरेट करेगा। और विंड टर्बाइन से मेरा तात्पर्य ये भी है कि जो नॉर्मली देखिए बड़े डायना वाला जो विंड टर्बाइन होता है उसको हॉरिजॉन्टल बोलते हैं, लेकिन वहीं पे टुलिप विंड टर्बाइन आ गया है, Flower Wind Turbine आ गया है, जिसको काफ़ी डिजाइनर विंड टर्बाइन बोल सकते हैं, और ये विंड टर्बाइन अपने घर पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो कंसीडर कर रहा हूँ वो घर के लिए कंसीडर कर रहा हूँ। तो अभी जो मैं बताऊंगा आपको एक एक क्वेरी वो wind turbine for home के लिए बताऊंगा। तो विंड टर्बाइन कितना पावर जनरेट कर सकता है इसका तो मैं एक चार्ट के माध्यम से आपको बता दूंगा, और ये डिपेंड भी करता है कि आपके एरिया में कैसा विंड का स्पीड है। अभी अभी विंड का स्पीड यदि अच्छा है, बुरा है या कैसा भी है, तो ये चार्ट में आप देख सकते हैं कि कैसे जनरेशन हो सकता है। चार्ट में पूरा ही मेंशन है, तो आप वीडियो को रोक के पूरा अपने एरिया के हिसाब से चार्ट देख सकते हैं। लेकिन एक स्टैंडर्ड है, जी हाँ, जब आप स्मॉल विंड टर्बाइन लेते हैं, आप Flower Wind Turbine लेते हैं, तो आपको बताना चाहूँगा यदि आपको 10 मीटर पर सेकेंड का स्पीड मिल रहा है, विंड स्पीड मिल रहा है, तो यहाँ पे 36 वाट पर आवर जनरेट करेगा हमारा विंड टर्बाइन। और ये डिपेंड करेगा, ये स्मॉल के लिए मैं बोल रहा हूँ, 36.5 वाट पर आवर जनरेट करेगा। यहीं पे देखें कि मीडियम में कुछ अलग होगा, लार्ज में कुछ अलग होगा, जो कि आप चार्ट में देख रहे हैं। तो ये चार्ट आप पूरा ही देख सकते हैं और चार्ट से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं अपने एरिया के हिसाब से कि आपके एरिया में विंड टर्बाइन, जब आप स्मॉल विंड टर्बाइन लगाएंगे, Vertical Wind Turbine लगाएंगे, तो उसका जनरेशन किस तरह से होने वाला है। तो बहुत ज़रूरी है ये जानना कि आपका विंड टर्बाइन लगाने के बाद जनरेशन क्या होगा। चलिए सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं। What is off grid and what is on grid, यानी ऑफ ग्रिड और ऑन ग्रिड क्या विंड टर्बाइन में भी होता है? तो आपको पता होगा कि सोलर पैनल सिस्टम जब भी हम लगाते हैं तो उसमें एक क्वेश्चन आता है या एक टर्म आता है, off grid, on grid, hybrid. तो क्या ये hybrid, on grid, off grid wind turbine में भी होता है क्या? तो जी बिल्कुल होता है। विंड टर्बाइन में, में भी ऑफ ग्रिड होता है, ऑन ग्रिड होता है। देखिए सपोज जहां पे आपको इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन अच्छा मिल रहा है, और ये ग्रिड से कनेक्टेड हैं आप, और वहाँ पे आप कोशिश कर सकते हैं कि ना ऑफ ग्रिड सिस्टम लगाकर आप डायरेक्टली ऑन ग्रिड सिस्टम लगाएं, और जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिसिटी बनेगी वो ग्रिड में जाता है। आपको पता है वो ग्रिड में जाता है। और जब आपको रिक्वायरमेंट होती है जहाँ पे कि आपका विंड टर्बाइन उतना इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं कर पाएगा, तो जो ग्रिड में आपका डिपॉजिट है इलेक्ट्रिसिटी वो आप यूज कर पाएंगे। तो ये एक ग्रिड वाला जो सिस्टम है, एक तरह से बैंक सिस्टम बोल सकते हैं, आपका बैंक में जमा होता है और वहाँ से आप उसको यूज भी कर सकते हैं। अब ऑफ ग्रिड क्या है? तो ऑफ ग्रिड जहाँ पे पूरी ग्रिड की कनेक्टिविटी ही नहीं है, या आप चाहते हैं कि पूरा ही आपका घर रिन्यूएबल एनर्जी पे चले, तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि विंड टर्बाइन के साथ बैटरी सिस्टम इंस्टॉल कर सकते हैं। और क्या होगा कि दिन में रात में कभी भी वो बैटरी को भी चार्ज करेगा और साथ के साथ आपको इलेक्ट्रिसिटी भी देगा। तो इन द वर्स्ट सिनारियो, जबकि विंड का फ्लो अच्छा नहीं होगा या विंड का फ्लो बहुत तेज होगा, जब जहाँ इतना तेज होगा कि आपका विंड टर्बाइन काम करना बंद कर दे, तो उस समय पे आप बैटरी से यूज कर पाएंगे, बैटरी में जो करंट स्टोर है उसको यूज कर पाएंगे। तो ये कंप्लीटली ऑफ ग्रिड सिस्टम होता है। अब इसमें हाइब्रिड सिस्टम को भी कंसीडर कर सकते हैं, जहाँ पे ग्रिड की भी कनेक्टिविटी होती है और आपका बैटरी बैंक भी इंस्टॉल्ड होता है। इन वर्स्ट सिनारियो वो आप ट्रिपल मोड पे यानी थ्री डायमेंशनल आपको सॉल्यूशन मिल जाता है। तो यहाँ पे ऑफ ग्रिड भी है, ऑन ग्रिड भी है, हाइब्रिड भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इस तरीके का सॉल्यूशन आप अपने घर में के लिए चूज कर सकते हैं। तो डिपेंड करेगा कि आपके एरिया में किस तरह का इलेक्ट्रिसिटी आता है और नहीं आता है, तो ऑफ ग्रिड ही जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स लगाना कोई बुरा बात नहीं है। चलिए थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। What size of wind turbine, यानी what size of turbine should you pick, यानी आपको किस साइज का विंड टर्बाइन पिक करना है। तो देखिए ये साइज का जो मैटर है ना, ये एक तरह से आपके कंजप्शन पे भी डिपेंड करता है। जी हाँ, साइज का जो मैटर है आपके कंजप्शन पे डिपेंड करता है, साथ ही वहाँ का विंड फ्लो पे डिपेंड करता है, साथ ही आपका जो बिल्डिंग है वो कितने फ्लोर का है उस पर डिपेंड करता है। तो इस सारे पैरामीटर पे आपका कितना ज़्यादा उसको सोचना है या उसके से रिलेटेड आपका क्या क्वेरी है। सपोज मुझे आ, एक किलोवाट की रिक्वायरमेंट है तो एक किलोवाट के हिसाब से हम विंड टर्बाइन लगाएंगे। दो किलोवाट की रिक्वायरमेंट है तो दो किलोवाट के हिसाब से विंड टर्बाइन लगाएंगे। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। आपकी रिक्वायरमेंट जिस तरह की भी होगी उस तरीके का आप विंड टर्बाइन लगा सकते हैं, और ये डिपेंड करता है आपकी टोटली कंजप्शन पे। और साथ ही आप जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पे आपको कितने हाइट पे परमिशन मिल सकती है, आप कितना ऊंचा लगा सकते हैं। तो ये पूरा डिपेंड करता है उस एरिया पे, आपके कंजप्शन पे, और गवर्नमेंट के नॉर्म्स पे। तो ये तीनों चीज़ों पे आप देखेंगे तो आपको जो कंफर्ट लगे उसको कंफर्ट पे आप अपना विंड टर्बाइन लगा सकते हैं, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। विंड टर्बाइन अपने कंजम्पशन के आधार पे लगा सकते हैं, एक लगा सकते हैं, दो लगा सकते हैं, तीन लगा सकते हैं, चार लगा सकते हैं। और ये जो मैं विंड टर्बाइन बता रहा हूँ ये Vertical Wind Turbine बता रहा हूँ आपको। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। How do you choose the right product? जी हाँ, आप कैसे आपका Right Product चूज करेंगे? तो देखिए यहाँ पे भी आपको जानना पड़ेगा कि आपका विंड टर्बाइन कैसे काम करता है, आपका विंड टर्बाइन किस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, आपका विंड टर्बाइन जो है उसकी एफिशिएंसी क्या है, तो और कितने उसका विंड टर्बाइन को कितना विंड फ्लो मिलेगा तब जाके वो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करेगा। तो ये जो पैरामीटर है, ये जो wind turbine का एक तरह से एक्सेलरेट करने का तरीका है, उस तरीके को जानने के बाद आप अपना एक विंड टर्बाइन पूरे अच्छे तरीके से चूज कर सकते हैं। तो आपको बताना चाहूँगा, हमारे डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म भी मैंने लिंक दिया हुआ है, उस फॉर्म में अपने पूरे डिटेल को सबमिट कीजिए और वह उस पर भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपके लिए कौन सा प्रोडक्ट राइट होने वाला है, कौन सा प्रोडक्ट। Because क्या है कि आप यदि कोई ज-, बिना जानकर एक प्रोडक्ट लेते हैं और आपकी कंजप्शन पूरी नहीं होती है तो आपका देखिए आरओआई के हिसाब से आपका आ, मतलब बेकार ही प्रोडक्ट हो जाता है। सपोज 10 लाख का प्रोडक्ट ले लिया और उसका जनरेशन 5000 का भी नहीं है तो उसका आरओआई कैसे आएगा, उसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या आएगा? तो ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप एक ग्रीन एनर्जी लवर हैं तो आप अपने पैसे को किसी भी तरीके से वेस्ट कर दें। आप देखिए पैसे ज़रूर लगाएं, लेकिन ग्रीन एनर्जी का जनरेशन भी प्रॉपर तरीके से हो, इसका भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे पूरा डिटेल सबमिट कर सकते हैं और वहाँ से आपको एक एक्सपर्ट एडवाइस मिल जाएगा। चलिए फिफ्थ और फाइनल क्वेश्चन पे आते हैं कि how many wind turbine will power a house. जी हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भैया कितना विंड टर्बाइन हम लगा लें कि हमारा घर में पूरा एकदम इलेक्ट्रिसिटी की जनरेशन प्रॉपर हो जाए। तो सबसे पहले ये जानना होगा कि आपका घर कितने फ्लोर का है और आप किस एरिया में हैं। क्या आप समंदर यानी कोस्टल वाले एरिया में तो नहीं है, या आप पहाड़ों वाले एरिया में तो नहीं है, या आप मैदानी एरिया में तो नहीं है। देखिए सॉल्यूशन आज के समय में सब जगह पे है। जी हाँ, चाहे आप मैदानी एरिया में हैं, कोस्टल एरिया में हैं, पहाड़ी एरिया में, हर जगह विंड का फ्लो आपको मिलता है, कुछ ना कुछ तो मिलता ही है। तो सपोज मैदानी एरिया में है तो और आपका 5000 का बिल आ रहा है, 5000 की कंजप्शन है, तो वहाँ पे आपको 1 2 3 लगाना पड़ सकता है।
यदि एक किलोवाट का लगाना है तो तीन चार लगाना पड़ेगा और उसके हिसाब से आपको इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगा और आप क्या करेंगे, उसको यूज कर पाएंगे। इसी तरीके से आप पहाड़ी एरिया में हैं तो वहाँ का विंड फ्लो के हिसाब से आपको प्रोडक्ट चूज करना पड़ेगा। तो डिपेंड करेगा कि आप किस एरिया में हैं, किस रीजन में हैं, और उस रीजन के हिसाब से आप अपना प्रोडक्ट चूज करें, अपना विंड टर्बाइन चूज करें। और ये उस हिसाब से यदि आप अपने प्रोडक्ट को चूज करेंगे ना, तो आपका घर, आपके घर में जो इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, वो भी हंड्रेड परसेंट फुलफिल होगी। तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आप किस लोकेशन में हैं, वहाँ का विंड टर्बाइन जो काम करेगा वो किस स्पीड पे काम करेगा, ये सारी चीज़ें आप एक तरह से टिक मार्क कर लीजिए और उसके बाद अपना विंड टर्बाइन पूरा ही परचेज कर लीजिए। तो चलिए अब मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट पे आते हैं और आप जानना चाहेंगे कि विंड टर्बाइन मैं कहाँ से परचेज करूँ। तो आपको बताना चाहूँगा जो अभी के समय में जो प्रचलित है, यानी चर्चित है और पॉपुलर है विंड टर्बाइन, वो विंड टर्बाइन क्या है? हॉरिजॉन्टल विंड टर्बाइन है, जो कि काफ़ी कम स्पेस लेता है और ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक कंपनी के बारे में बताना चाहूँगा, Flower Wind Turbine. जी हाँ, Flower Wind Turbine के बारे में बताना चाहूँगा, जो कि इन्होंने प्रोडक्ट बिल्ड किया है, डेवलप किया है और इनका एक वेबसाइट है। जी हाँ, इनका एक वेबसाइट है जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। उस वेबसाइट पे आपको सीधा जाना है। जी हाँ, उस वेबसाइट पे आप सीधे जाइए और कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। कहाँ से परचेज करना है ये मैं बता रहा हूँ। तो उस वेबसाइट पे आप जाएंगे, आप डिस्क्रिप उस वेबसाइट पे आप जाएंगे और डिटेल आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं। उस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको सीधा शॉप सेक्शन में जाना है। जी हाँ, उस वेबसाइट पे जाने के बाद शॉप सेक्शन में जाइए और वहाँ पे आप जैसे ही शॉप सेक्शन में जाएंगे तो आपको करीब बहुत सारे विंड टर्बाइन जो अलग-अलग कैपेसिटी का है, अलग-अलग डायमेंशन का है, पूरा ही वहाँ पे लिस्टेड है। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा जो पहला है विंड टर्बाइन वो सर्वाइवल विंड टर्बाइन है, सर्वाइवल Flower Wind Turbine है। अब इसका जो प्राइस है आप वेबसाइट पे देख रहे हैं चौदह सौ डॉलर का है और इसमें जब भारत में आप मंगाएंगे तो पाँच सौ डॉलर और भी ऐड ऑन कर लीजिए, because वो आपको शिपिंग के लिए चाहिए। तो जब फाइव हंड्रेड डॉलर और भी ऐड करेंगे तो ये टोटल प्राइस जो होगा इस प्रोडक्ट का वो लगभग उन्नीस सौ डॉलर का हो जाएगा। जी हाँ, उन्नीस सौ डॉलर का ये प्रोडक्ट हो जाएगा। और ये मैं स्मॉलेस्ट बोल रहा हूँ आपको। जब उन्नीस सौ रुपये का कोई प्रोडक्ट हो गया है तो इसका भारत में क्या प्राइस होगा तो ये भी मैं बता देता हूँ और कैलकुलेटर खोल लेता हूँ। चौदह सौ प्लस पाँच सौ यानी उन्नीस सौ रुपये हो गए, उन्नीस सौ डॉलर हो गए, सॉरी उन्नीस सौ डॉलर हो गए। और इसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे इसको आपको मल्टीप्लाई क्या करना है, अभी जो डॉलर का रेट चल रहा है वो लगभग 82 चल रहा है, तो यदि आप 82 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये लगभग एक लाख पचपन हज़ार आठ सौ रुपये का है। जी हाँ, survival wind turbine, flower wind turbine एक लाख पचपन हज़ार आठ सौ रुपये का है। तो ये इस तरीके से वहाँ पे पूरा पेमेंट करके और अपने घर पे लगा सकते हैं, अपने घर पे बिल्कुल लगा सकते हैं। अब देखिए क्या है कि ये जो प्रोडक्ट आपने वहाँ पे परचेज किया ये कितने टाइम में आपके पास आ जाएगा। तो कंपनी यहाँ पे भी बता रही है कि ये लगभग सिक्स टू ट्वेल्व वीक्स में आपके घर पे आ जाएगा। तो ट्वेल्व वीक्स का मतलब हुआ कि लगभग तीन महीने में आएगा, यानी अभी आप यदि ये परचेज करते हैं प्रोडक्ट तो लगभग तीन महीने यानी नब्बे दिन के बाद ही आएगा। तो इस तरीके से आप ऑर्डर कर सकते हैं। और कोई भी बिचौलिए, यहाँ पे भारत में देखिए क्या है कि विंड टर्बाइन का ज़्यादा कंपनी भी नहीं है, ट्रेडिंग भी बहुत से लोग नहीं करते हैं, तो यहाँ पे आपको प्रोडक्ट मिलना काफ़ी मुश्किल होता है। लेकिन आप इस तरह के रिलायबल रिसोर्सेज से जो कि प्रोडक्ट डेवलप कर रही है, प्रोडक्ट बना रही है, वहाँ से डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। और ये जो कंपनी है Flower Wind Turbine, ये यूएस बेस्ड कंपनी है, जहाँ पे कि अच्छा विंड टर्बाइन का फ्लो भी रहता है, टेस्टेड है ऑलरेडी, इसका प्रोडक्ट जो है काफ़ी जगहों पे टेस्ट किया गया है। तो यहाँ से आप परचेज कर सकते हैं और अपने घर पे लगा सकते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। विंड टर्बाइन से रिलेटेड और भी क्वेरी है और भी आपके मन में कोई सवाल है तो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट को देखते रहने के लिए चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।